जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, मैं पढ़ा रहा हूं आपको नवीन अंकगणित, जो कि पूर्णतः अभी निःशुल्क चल रही है और जिसकी प्लेलिस्ट यूट्यूब पे प्रॉपर अपडेट कर रखी है। आज का सेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है mixture and alligation. आप किसी भी भर्ती की तैयारी करते हैं तो mixture and alligation आपको बहुत बेनिफिट देता है और कई क्वेश्चंस पेपर में आते हैं जो कि आज के सेशन में ही आपको देखने को मिल जाएंगे। पहला क्वेश्चन जो कि एग्जाम्पल का है, इस किताब में एग्जाम्पल भी मैं कराता हूं, तो एग्जाम्पल में शायद चार ही क्वेश्चन है, तो हम प्रॉपर वे में पहले उन चार को करेंगे और फिर उसके बाद प्रकाश डालेंगे एक्सरसाइज में, और उससे भी पहले हम आपको बताएंगे कॉन्सेप्ट। ध्यान देना मेरी बातों को। जब दो आर्टिकल, एक वस्तु का प्राइस दस रुपए है, दूसरी वस्तु का प्राइस पंद्रह रुपए है, और इसे किस रेशियो से मिलाएं कि प्राइस तेरह रुपए हो जाए। और सेम ही पैटर्न का क्वेश्चन है कि एक वस्तु का प्राइस दस रुपए है, दूसरी वस्तु का प्राइस सोलह रुपए है, और किस रेशियो से मिलाएं, किस रेशियो से मिलाएं और उसे बेचने पर हमको बीस परसेंट प्रॉफिट होता है, बीस परसेंट प्रॉफिट होता है और प्रॉफिट होता है और वो वैल्यू हो जाती है अट्ठारह। अब पहले दोनों का अंतर अभी समझ में आएगा। मार्केट में सबसे ज्यादा चलन में ये पैटर्न का क्वेश्चन है, ठीक है। अभी पहले समझो, मान लो हम दस रुपए किलो कोई चीज लाए, पंद्रह रुपए किलो लाए, मिलाया तो तेरह बना दिया। तो mixture alligation बहुत सिंपल वे में, एलिगेशन एज ए प्रोसेस है। पंद्रह में से तेरह गया तो दो आया, एक बार ये बड़ा होगा एक बार छोटा। अब तेरह में से दस गया तो तीन आया, यानी दो और तीन के रेशियो से अगर आप मिलाओगे तो ये हो गया। अब जानने वाली बात क्या है मेरे दोस्त, याद रहे ये सीपी ये सीपी, तो ये वैल्यू सीपी ही होनी चाहिए, ये बिल्कुल फिक्स है क्योंकि मिलावट हम कर रहे हैं। अब यही चीज का अंतर यहां समझ लो, एक वस्तु दस रुपए में, एक सोलह रुपए में, किसी रेशियो से मिलाया उसको बेचने पर बीस परसेंट का लाभ, तो वो अट्ठारह में गया। तो ये जो अट्ठारह है ना, ये सीपी नहीं है, ये एसपी है, सेलिंग प्राइस। बीस परसेंट लाभ का मतलब पांच की चीज छह में बेची है, भाई सौ की चीज एक सौ बीस, तभी बीस परसेंट लाभ, तो ये सीपी हो जाता है और ये एसपी होता है। छह बराबर अट्ठारह के तो एक बराबर तीन के, तो मेरे भाई पांच बराबर पंद्रह की हो जाएगा, पांच बराबर पंद्रह की, तो सीपी इसका पंद्रह आएगा। अब हमसे कहते हैं किस रेशियो में, जैसा कि बोला जा रहा है, तो सोलह में से पंद्रह गया एक और पंद्रह में से दस गया।
पांच, एक और पांच के रेशियो से मिलाओगे तो पंद्रह हमारा एज ए सीपी आएगा और उसको बेचोगे बीस परसेंट लाभ पर मेरे प्यारे दोस्तों तो अट्ठारह पे बिकेगा। अब दोनों का अंतर आप समझ गए होंगे। ये सुंदर क्वेश्चन होता है, ये पहला कॉन्सेप्ट, ठीक है। बाकी बेसिक तो बिल्कुल आता ही है आपको, वो जो पहला था। दूसरा कॉन्सेप्ट, उसके बाद सीधे खेलते हैं। हमेशा याद रखना कि यहां पर जैसे ये स्पीड दिया जाए, स्पीड दिया जाए तो यहां पर ये स्पीड होता है, लेकिन जो इसका रेशियो आता है ये घटाने पर, ये टाइम के रेशियो होते हैं। किसके होते हैं? टाइम के रेशियो होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये ध्यान रखना। यहां स्पीड दे दिया कि पांच किलो के एमपीएच की स्पीड चलता है, फिर बारह के एमपीएच की, और दोनों की औसत इतना है इतने घंटे का, तो जो रेशियो बनना है वो टी वन और टी टू किसका आएगा? टाइम का आएगा। तो ये चीज हमें स्पीड टाइम डिस्टेंस वाले चैप्टर में भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्पफुल होता है। अब यहीं पर एक और बात समझो, एक और बात, जैसे दो आर्टिकल है, जैसे हमने आ, कि कोई चीज है, जैसे किसी क्लास में बॉयज हैं पंद्रह, पहले बात सुना, बॉयज हैं पंद्रह, उनके औसत मार्क्स आए हैं चालीस, तो ये क्वांटिटी है, ये बॉयज की क्वांटिटी है और ये उसके मार्क्स है। और गर्ल्स हैं, गर्ल्स मान लो पच्चीस बोल दे और उनके औसत मार्क्स साठ है। फिर कहते हैं हमसे किस रेशियो से मिलाया गया, ठीक है, कि ओवरऑल औसत मार्क्स कितने, थर्टी टू हो जाए, ठीक है, ये इस टाइप से कुछ भी। तो देखो यहां पर क्या, जैसे पंद्रह पच्चीस तो फिर एक वैल्यू कम कर देगा भाई, किस रेशियो से मिलाया जाए, तो दोनों के जब रेशियो दे दिए तो उसी से तो मिलाया जाएगा, यानी यहां पर बदलाव करेगा। तो उस केस में मान लो हो सकता है कि यहां पर एक क्वांटिटी दी, मालूम चला गर्ल्स की क्वांटिटी बता दो कि कितना, कि ओवरऑल क्लास का औसत पचास हो जाए ऐसे, तब हम मिक्सचर एंड एलिगेशन लगाएंगे। कैसे, साठ में से पचास गया दस, पचास में से चालीस गया दस, यानी वन इज टू वन, यानी यही ये क्वांटिटी का रेशियो होगा। ये एक बराबर पंद्रह के, तो एक बराबर पंद्रह के, यानी पंद्रह गर्ल्स पंद्रह बॉयज हो गए। तो ये चीज आप क्वेश्चन के माध्यम से बेहतर सीखोगे, तो आपको डरना नहीं, बस इतने ही कॉन्सेप्ट से हम लोग खेलेंगे। बाकी एक और कॉन्सेप्ट होता है वो क्वेश्चन से, कॉन्सेप्ट क्या कि कोई मिक्सचर है, उससे दस लीटर निकाला, उसकी जगह दस लीटर डाला, फिर दस निकाला, फिर दस, ऐसा प्रोसेस दो बार, तीन बार, चार बार, ये वाले भी क्वेश्चन बहुत फेमस हैं। तो ये ऐसे समझ में इतना बेहतर नहीं आएगा जितना मैं क्वेश्चन में आपको समझाऊंगा। बेहतर, सुंदर, सरल तरीका। यूट्यूब के इतिहास में ये लेक्चर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी के लिए होगा।
ऐसा मैं इसको बना दूंगा। पहला क्वेश्चन जो कि एग्जाम्पल का है, सीधा समझेंगे। कहता तिरसठ रुपए प्रति किलोग्राम की चाय नब्बे रुपए प्रति किलोग्राम की चाय के साथ किस अनुपात में मिलाई जाए। दया समझ लो, किस अनुपात में मिलाई जाए कि मिश्रण का मूल्य बहत्तर हो जाए। तो भैया तिरसठ रुपया वाली नब्बे रुपया वाली किस रेशियो से मिलाए वो हमको चाहिए, मालूम करना है। तो बहत्तर बस घटा लो, कहते हैं नब्बे से बहत्तर गया तो अट्ठारह आया, और बहत्तर से तिरसठ गया नौ आया, और आंसर टू इस टू वन आएगा। यानी इन दो मिक्सचर को दो और एक के अनुपात से मिलाओगे तो मेरे दोस्त बहत्तर रुपया केजी आ जाएगा। अगर आपको क्रॉस चेक करना है तो कुछ नहीं करना है, तिरसठ गुणा दो प्लस नब्बे गुणा एक और बटा मेरे भाई बटा तीन, बहत्तर ही आ जाएगा। कॉन्सेप्ट बताया था, कॉन्सेप्ट बताया। अब यहां देखो, यहां पर देखो बिल्कुल कॉन्सेप्ट पे ही चल रहा है। ये वाला आपने पहला क्वेश्चन देखा, दूसरा क्वेश्चन इस पे बेस्ड है और यही चीज आपको सीखनी भी है। तो ये क्वेश्चन को हम तीन स्टार इसलिए दे रहे हैं कि आपको बहुत कुछ सिखाएगा ये। और आजकल चलन में जैसे यूपी कांस्टेबल में भी क्वेश्चन आए तो इसी पैटर्न पे आए। कहते हैं सैंतीस रुपया प्रति किलोग्राम के कितने चावल, अड़तालीस रुपए चालीस पैसे प्रति किलोग्राम वाले पच्चीस किलो चावल से मिलाए जाएं। देखो चावल का प्राइस है सैंतीस रुपया, अब कितने चावल, तो एक्स केजी चावल, यही एक्स का मान निकालना है और हमें मिलाना है पच्चीस केजी चावल से, जिसका प्राइस है अड़तालीस रुपया चालीस पैसा। और हमसे यहां पर क्या कह रहा है, देख रहा है, कह रहा है मिश्रण को छियालीस रुपए प्रति किलोग्राम बेचने से पंद्रह परसेंट का लाभ होता है। यानी मेरे भाई ये एसपी दिया गया है कि छियालीस रुपए में आप बेच रहे हो और तब आपको पंद्रह परसेंट का लाभ हो रहा है। तो बहुत से बच्चे भावनाओं में बह जाएंगे, छियालीस बीच में लिख के सॉल्व कर डालेंगे, उनको डस लेगा एग्जाम। क्योंकि ये भाई जो मिलावट करते हैं वो तो सीपी की करते हैं, एसपी कहां से घुसेड़ दोगे इसमें। यानी हमें एसपी निकालना पड़ेगा। पंद्रह परसेंट का मतलब होता है पंद्रह बटा सौ, जिसे समाज तीन बटा बीस कहता है, यानी बीस की चीज तेईस में बेची गई। ये हमारा सीपी कहलाता है और ये हमारा एसपी कहलाता है। ये तो ओरल लिखना चाहिए पर हम लिख देते हैं। और यही तेईस की वैल्यू छियालीस हमें गिवन है, यानी जस्ट दो गुना, यानी सीपी निकालेंगे जस्ट दो गुना चालीस, यानी यहां पर जो वैल्यू आएगी वो चालीस आएगी। समझ गए? बोलो बोलो, टेल टेल। और मेरे प्यारे देशवासियों घटा दो, बड़े में से छोटा जाएगा तो आठ रुपया चालीस पैसा आएगा। और अब ये एक बार ये बड़ा होता है, एक बार ये छोटा होता है, चालीस में सैंतीस जाएगा तो तीन आएगा। ये बात याद रखना। और सुनो, कट्टा पिट्टी भी तो खेल लें, दशमलव हटाया जीरो बढ़ाया, काटो छह से पांच बार, छह से चौदह सत्ते ए चौदह छक्का चौरासी, fourteen is to five ratio आ गया। अब ये देखो यहां पर, अब यही चीज समझना है आपको। तो ये जो रेशियो है मेरे दोस्त, ये किसका रेशियो है? क्वांटिटी का। और ये भी किसका है? क्वांटिटी का। तो क्वांटिटी में ही पूछा गया। अब 25 को ये कह रहा है 5 किलोग्राम बोलते हैं, यानी 5 में अगर 5 का गुणा कर दें ऊपर, 5 गुणे 5 तो 25 होता है। तो 14 में भी किसका गुणा करोगे? 5 का, तो 14 25 70 केजी। ये है खासियत एलिगेशन प्रोसेस की। तो 70 KG is the right answer. ठोको लाइक बोलो, पूरा सेशन देखना मेरे भाई। अभी तो एक्सरसाइज के जब 10 क्वेश्चन शुरुआत के लगाओगे मजा आ जाएगा। आपने ऑफलाइन जो कोचिंगें पढ़ी होंगी ना, दो दो तीन चार चार दिन पांच पांच दिन, उससे बेहतर सिखाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल बेहतर ऑफलाइन ही होता है, ये भी शब्द है, मैंने कहा कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अपना यूट्यूब चैनल आराम से पढ़ाता हूं मैं, ठीक है। क्या मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? किसी को कोई डाउट नहीं, बिल्कुल ऑफलाइन के तरीके आपको पढ़ाया जाएगा। ऑफलाइन का कंपैरिजन कहीं नहीं कर सकता, ये भी मैसेज है, ये भी मैटर है। अब बोल दिया तो बोल दिया, मुझसे निकल गया, गलती हो गई। कहता दूध और पानी किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने से 20% लाभ हो। अब देख रहे हो, one of the best question, और इसका डायरेक्ट ट्रिक बताया जाएगा, पर पहले बेहतरीन समझाया जाएगा। क्रय मूल्य पर बेचने पर 20% लाभ, यानी ये चीज अब सेलिंग प्राइस पे, आप समझना, पहले इसको जनरल समझो फिर डायरेक्ट सिखा देंगे तो आप बल्ले बल्ले करना। देखो पहला शब्द लिखा है मिल्क, यानी मिल्क और वाटर। मिल्क जितना भी लाओगे अपने आप में वो 100% उसका प्राइस होगा। मान लो 10 रुपया किलो है, 25 रुपया किलो है, 30 रुपया किलो है, तो 100% है। और वाटर का प्राइस 0 रुपए, क्योंकि फ्री में मिल रहा है, बिस्लेरी तो कोई मिला नहीं रहा है, समझ गए ना, ना ब्लैक वाटर मिला रहा है। तो देखो मिल्क का प्राइस जितना भी आप लोगे अपने हिसाब से वो एज ए 100% होता है, और 100% का मान एक होता है, इसलिए मेरे दोस्त यहां एक ही लिखा जाता है हमेशा, ये भी ध्यान रखो। सर हम 5 लिखेंगे, हाँ लिख लो, 5 और 0 का रेशियो दोनों साइड 5 का भाग दे दो तो 1 और 0 का ही रेशियो बोला जाएगा, ठीक है। 50 और जितना वो सब एक ही काउंट किया जाएगा, एक मतलब अपने आप में 100%। बहुत प्यार से सुनना, अभी हमने इससे पहले क्वेश्चन में आपको ज्ञान दिया था कि यहां जो वैल्यू आती है मेरे भाई, ये वाली, ये कॉस्ट प्राइस होगा। लेकिन वो कहता है कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर 20% लाभ होता है, यानी 20% लाभ का मतलब एक बटा पांच, यानी पांच की चीज छह में बेची गई है। ये सीपी है, ये एसपी है। और मेरे दोस्त वो खुल के बोल रहा है कि Prakash sir, Prakash sir कानपुर वाले क्रय मूल्य पे बेच रहे हैं। किस पे बेच रहे हैं? मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचा गया, यानी हम एक रुपया में खरीद के लाए थे और एक ही रुपए में बेच रहे हैं। समझ गए? एक रुपए में खरीद के लाए थे, हम एक ही रुपए में बेच रहे हैं, यानी वन यूनिट बोल लो तो ये जो छह की वैल्यू है वो एक यूनिट के बराबर हो जाएगी। तो मेरे भाई छह की वैल्यू है तो एक की क्या होगी, एक बटा छह यूनिट हो जाएगी। और दया हमको तो ये पांच की चाहिए, क्योंकि यहां सीपी लिखते हैं, दोनों साइड पांच का गुणा कर देंगे, यानी पांच बटा छह, पांच बटा छह, यानी मेरे दोस्त यहां जो वैल्यू आएगी वो पांच बटा छह आएगी। कहते हैं बड़े में से छोटा घटा दो, तो बड़ा में से छोटा गया तो पांच बटा छह, और इससे ये घटा दो तो एक बटा छह, इसका रेशियो लोगे फाइव इस टू वन आ जाएगा। पांच और एक के अनुपात से अगर आप मिलाओगे तो आपको बीस परसेंट का क्या होगा, लाभ होगा, लाभ होगा, लाभ। समझ गए? अब मुद्दा ये आया कि सर जी आप तो इतना बड़ा समझा रहे हो, भला टीचर कहता है कि टिक मार के घर भाग आओ। तो जी हां, आपने ये जिंदगी में पहली बार क्वेश्चन पढ़ लिया, सिखा दिया, अब आपको डायरेक्ट ही करना है सेम पैटर्न का क्वेश्चन। बिल्कुल पहले क्वेश्चन की भाषा याद रखना, क्योंकि भाषा याद रखोगे तभी डायरेक्ट कर पाओगे। दूध और पानी को किस अनुपात में मिला है कि मिश्रण का क्रय मूल्य पर बेचने पर इतने परसेंट का लाभ, तो जितना परसेंट बोला जाता है, जैसे बीस परसेंट बोला जा रहा है तो बीस परसेंट की वैल्यू होती है एक बटा पांच, तो ये जो पांच है ना ये मिल्क को चला जाएगा और एक हमारा वाटर को चला जाएगा। आपसे कहते हैं सोलह से दो बटा तीन परसेंट लाभ, यानी एक बटा छह, तो छह मिल्क को एक वाटर को। क्या मेरी बात पहुंच रही है आप तक? और हमसे यहां पर देखो रेशियो भी हमेशा, जैसे यहां दूध और पानी लिखा है तो दूध और पानी, मिल्क और वाटर, तो मिल्क पहले आ रहा फिर वाटर, यानी five is to one answer, five is to one. ये नहीं झोंकाना कि वन इज टू फाइव होता है, ये डायरेक्ट होता है। आज सेशन में भी दो चार क्वेश्चन दिखेंगे तब हम आपको और डायरेक्ट बताएंगे, समझ गए? तीन के बाद चौथा नंबर, ये अभी सेम पैटर्न का यूपी कांस्टेबल में भी आया। दो बर्तन ए और बी में दूध और पानी की मिश्रण, इनमें से दूध और पानी का अनुपात इतना है, मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात इतना हो जाए।
अब सुनो, इसमें दो वैरायटी क्वेश्चन बनते हैं। एक्चुअल में mixture and alligation का कुछ पार्ट हमारा रेशियो से भी जुड़ा होता है, तो रेशियो से जुड़ा होता है। तो कॉन्सेप्ट पे हम लोग जब जाएंगे तो वहीं पर हम एक पेज और बढ़ाते हैं और आपको कॉन्सेप्ट लिखते हैं इसका। पहले समझो, बिल्कुल रट के बैठना, रेशियो में भी आपको मजा आएगा, वो इसी से डिपेंडेंट है। रेशियो हो गया, एवरेज हो गया, ये सब टॉपिक एक दूसरे से रिलेटेड है। Ratio, average, mixture alligation, partnership, ठीक है। हाँ, मैंने सबके नाम ले लिए, समझो, वैसे तो सभी रिलेटेड हैं। देखो mixture and alligation यहां लगने वाला है, पहले समझना। जैसे कोई चीज यहां दे दी ए इज टू बी के रेशियो से, सी इज टू डी के रेशियो से और ई इज टू एफ के रेशियो से। अगर आपसे कहता है कि प्रभु ये इन पतीलों को किस रेशियो से मिलाया जाए, ये एक्स और वाई, ये ये किस रेशियो यानी ये क्वेश्चन मार्क, तो आप mixture and alligation से इसको सॉल्व करेंगे, mixture and alligation से सॉल्व करेंगे। मैं थोड़ा लिख भी दूंगा, आप चिंता मत करो। लेकिन जब ऊपर एक्स और वाई की वैल्यू पूछी जाए, ठीक है, तो ये अब यहां पर अगर लिखा जाए तो इस पार्ट को अलग किया जाता है। जैसे ए वाला पार्ट निकालोगे तो ए दोनों के योग से भाग, जैसे सी वाला तो सी दोनों के योग से भाग, जैसे ई वाला पार्ट तो ई दोनों के योग से भाग, ये होता है, ठीक है। अब एलिगेशन का प्रोसेस लग जाता है, लेकिन सेम पैटर्न का क्वेश्चन सेम हो सकता है आज ही के सेशन में आएगा भी, आएगा भी, ठीक है। सेम पैटर्न के क्वेश्चन में देखना, यहां पर वही मैं लिख दे रहा हूं, ए इज टू बी और C is to D, E is to F और एक्स इज टू वाई। अब यहां पर X is to Y given है, ये चीज गिवन है और आपसे ये चीज पूछी जाए फाइंड दिस वन, तो अब ये क्वेश्चन हम लोग रेशियो मेथड से सॉल्व करेंगे। किससे करेंगे? रेशियो से करेंगे। वही पतीले तीन इधर तीन इधर, लेकिन अंतर आप समझ गए होंगे। जब ये तीनों पतीलों के रेशियो दिए जाए, कहा किस रेशियो से मिलाया जाए, mixture and alligation. और जब पहले पतीले का रेशियो दूसरे पतीले का, ऊपर की क्वांटिटी गिवन है कि पहले तीन लीटर है दूसरा पांच लीटर है, अब बताओ किस रेशियो, अब बताओ इनको मिलाने पर क्या रेशियो होगा, उस केस में रेशियो प्रोसेस से ही सॉल्व करेंगे। ये बात याद रखना, अच्छे अच्छों को गलत करा देता है ये क्वेश्चन, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर चार एग्जाम्पल में, जो आपको बताया जा रहा है, सब वैरायटी है। अब देखो यहां पर आसान वे में।
कहता है दूध और पानी का अनुपात इतना इतना है, मिश्रण को किस अनुपात में मिलाएं, जो कि नौ पांच, यानी ये मिक्सचर एलिगेशन से। देखो पहला पतीला मैं बना देता हूं, पहला पतीला में पांच और दो का रेशियो है, दूसरा पतीला आठ और पांच का रेशियो है, तीसरा पतीला आपको कितने का रेशियो, नौ और चार का। अब प्यारे दोस्तों आप मिक्सचर एलिगेशन लगाइए, सर कैसे लगेगा समझो मगर प्यार से, जी हाँ समझो मगर प्यार से। देखो ये वाला पार्ट आप निकालोगे तो पांच ऐसे, दोनों का योग सात से भाग, आठ ऐसे दोनों का योग तेरह से भाग, नौ ऐसे दोनों का योग, दोनों का योग, दोनों का योग और तेरह से भाग। अभी भी यहां मुद्दा है, अभी भी यहां मुद्दा है। अब सर मुद्दा क्या है समझो, यहां सात तेरह तेरह, या तो ऐसे करके घटा दो, घट जाता है, आप मत जाओ किसी हाईटेक प्रोसेस में कि कौन बड़ा, जैसे नौ बटा तेरह आठ बटा तेरह तो एक बटा तेरह आएगा, और अब ये एक बार बड़ा हो चुका तो इसका मतलब अब ये बड़ा होगा, यानी पांच बटा सात में नौ बटा तेरह, तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ और में से तिरसठ गया, दो बटा सात गुणे तेरह लिख देता हूं। और देखा जाए अभी रेशियो से तो ये कट गया, यानी one is to two by seven ये आया, और इसी को थोड़ा सा और करेंगे तो सेवन इज टू टू आ जाएगा, यानी सात और दो के रेशियो से अगर हम मिलाएंगे तो आंसर आ जाएगा। ये कर दो, या अभी भविष्य में हम बताएंगे, जैसे सात तेरह तेरह है, इसका एलसीएम लोगे तो तेरह सत्ते इक्यानवे, तो यहां नीचे तेरह का गुणा तो ऊपर कर लो, समझ गए, ऊपर कर लो, इधर भी ऊपर कर लो और उसी हिसाब से निकाल लो। सर कैसे, ये क्या चीज है, चलो इसको भी समझा देते हैं। देखो आपकी क्षमता जैसे यही है, तो सबसे पहले तो आप पहले माइंड में जोड़ लोगे कि पांच दो सात यूनिट हो गया एक तरीके से, ये तेरह यूनिट हो गया, ये तेरह। अब मोटा मोटा आपको सभी को सात तेरह तेरह इसका एलसीएम लोगे तो तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे, तो यहां सात है तो तेरह का गुणा करोगे तो तेरह का यहां कर लोगे, यहां तेरह है तो सात का गुणा कर लो, और यहां तेरह है तो सात का गुणा कर लो। अब ये देखो तेरह पचे पैंसठ ऐसे लिख देंगे और आठ सत्ते छप्पन ऐसे लिख देंगे, और नौ सत्ते तेरह, तेरह नौया सॉरी नौ गुणे सात करना होगा, नौ सत्ते तिरसठ ऐसे लगा देंगे और अब लगा देंगे mixture and alligation. तो तिरसठ में से छप्पन गया सात ऐसे आया और पैंसठ में से तिरसठ गया दो ऐसे। अब देखो कौन सा खूबसूरत नजर आ रहा है। तो ये आपके अभ्यास पे, ये चीज मान लो आपको अभी नहीं समझ में आई, पांच दो सात होता है, आठ पांच तेरह होता है, नौ चार तेरह होता है, तो तेरह सत्ते इक्यानवे एलसीएम हो गया। तो सात में किसका गुणा करें इक्यानवे, तेरह का, तो दोनों में तेरह तेरह। इसमें किसका गुणा करें इक्यानवे, तो सात का, तो दोनों में सात सात का कर सकते हो। तेरह में किसका गुणा करें इक्यानवे, तो सात का, तो दोनों में सात सात। तो इसीलिए हमने क्या किया, जब इसमें तेरह किया तो तेरह पच्चीस पैंसठ लिख दिया, आठ सत्ते छप्पन लिख दिया और नौ सत्ते तिरसठ लिख दिया और रेशियो निकाल दिया seven is to two, seven is to two. उम्मीद है ये चारों एग्जाम्पल हर एक मासूम बच्चे को समझ में आए होंगे, ऐसी हमें आशा है। एक बार मुस्कुराना, बोलना हाँ सर मजा आया। असली मजा तो अब आगे कम से कम जब दस क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उसमें आएगा। हाँ, पहला क्वेश्चन एक्सरसाइज का आपके सामने, आराम से करना, किताब की भाषा को बाद में देखना, पहले आप हमारे सॉल्यूशन को, ठीक है। हो सकता है कि पहला सॉल्यूशन किताब वाला ही हो, ये भी मैटर है, पढ़ेंगे और समझेंगे, शायद पहला ही हो। एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात सिक्स इज टू वन है, यानी मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो सिक्स इज टू वन है। कहता है हमसे इक्कीस लीटर मिश्रण निकाल दिया जाता है और सतहत्तर लीटर पानी मिला दिया जाता है, यानी इक्कीस लीटर आप मिक्सचर को निकाल दोगे और सतहत्तर लीटर पानी मिला दोगे। यदि परिणामी मिश्रण की कुल मात्रा मूल मिश्रण की मात्रा का दो गुना हो जाता है, कितना? दो गुना हो जाता है, तो मूल मिश्रण में दूध की मात्रा क्या होगी? तो इसे आप बेसिक वे में करोगे तो ये हो जाएगा, समझना ये बिल्कुल आसान है, पर आप बेसिक वे में करो। देखो ये छह और एक लिखा है तो इसको सिक्स एक्स और एक्स मान लो, तो टोटल ये हो गया सात एक्स। अब भाषा को पढ़ना, क्वेश्चन कर लेंगे। कह रहा इक्कीस लीटर मिक्सचर निकाल लिया तो टोटल मिक्सचर सात एक्स था, इससे इक्कीस लीटर निकाल लिया और मिश्रण में सतहत्तर लीटर पानी मिला दिया, तो है तो वही मिक्सचर, तो उसमें सतहत्तर लीटर पानी मिला दिया। यदि परिणामी मिश्रण की कुल मात्रा मूल मिश्रण की दो गुनी, तो मूल तो सात एक्स था, अब इसका जो परिणाम आएगा वो इसका डबल, सात एक्स का डबल चौदह एक्स हो जाएगा। मूल मिश्रण का दो गुना हो जाता है यानी चौदह एक्स हो जाता है। तो मूल मिश्रण में दूध की मात्रा तो एक्स निकल आया और छह का गुणा कर दो, आंसर, मुद्दा खत्म। सर कैसे? इन दोनों का अंतर सात एक्स आएगा।
सात में से एक गया छह, छप्पन आया, यानी x बराबर आठ आ गया, क्योंकि आठ सत्ते छप्पन। और हमसे परिणामी मूल मिक्सचर तो ये सिक्स एक्स है, ये आठ है, तो आठ का गुणा कर दो, अड़छंग अड़तालीस। इस क्वेश्चन को एक तरीके से किताबी पैटर्न से ही कर रहे हैं, क्योंकि कुछ ज्यादा खास ही नहीं है, एक लाइन सॉल्व करना है, ज्यादा करना होता तो दिमाग लगाते। तो 48 litre is the right answer of this one. हर एक मासूम को क्लियर हो गया होगा, हाँ, क्योंकि एक लाइन ही लिखना है, उसको कैलकुलेट करना है। तो 48 litre is the right answer of this one. चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर दो। अब इस क्वेश्चन को हम बहुत लंबा समझाने वाले हैं, पहला, और जो दूसरा बताएंगे उससे आपको खुशी मिलेगी। इसको तीन स्टार इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हम इसको जानबूझकर आपको पहले बड़ा समझाएंगे। याद रहे, सभी से रिक्वेस्ट है, कहो तो ऐसे हाथ जोड़ लें, पहले इसका सॉल्यूशन देखना कि किस हिसाब से हम इसको सिखा रहे हैं, उसको सीखने की कोशिश करना, बाद में इसका तुरंत ही इस क्वेश्चन को बताएंगे, मुश्किल से दो लाइन में निकाल देंगे। समझे कि नहीं समझे? पहले बता देंगे तो फिर मजा नहीं आएगा। तो पहले इसका लॉन्ग प्रोसेस आप सीखो जो मैं बताने जा रहा हूं। तो दो बार बताऊंगा, ये अभी से बता दिया, जो भावनाओं में बह जाओ। देखो कहता है दूध और पानी के 140 लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात फाइव is to to है। देखो पहला मिक्सचर है 140 लीटर, इसमें मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो फाइव is to to है। बोलो हाँ, यहां तक हमने क्वेश्चन को पढ़ लिया। अब पहले छोटी बात को समझो, पांच और दो होता है सात, सात बराबर 140, एक बराबर 20, यानी पांच बराबर 100 लीटर मिल्क होगा और दो बराबर 40 लीटर वाटर होगा। क्या मेरी पहली बात समझ में आई? कलर बदलते रहेंगे, आपको सब समझ में आएगा। पहले बोलो हाँ। देखो ये चीज पहले समझो, पांच दो कितना होता है सात, सात बराबर 140, तो एक बराबर किसके? तो कहोगे सर जी एक बराबर तो 20 के, तो पांच बराबर 100 लीटर और दो बराबर 40, यानी मिल्क 100 लीटर और वाटर 40 लीटर। अब भाषा समझना। अब आगे कहता है कि प्रभु इसमें से 28 लीटर मिश्रण <coughs> निकाल लिया जाता है। अब अगर 28 लीटर आप मिक्सचर निकाल लो, कितना निकाल लो? पहला केस है, केस वन, यहां केस वन है, ऐसे मैं लिखूंगा जानबूझ के कि आपको समझ में आए कि 28 लीटर यहां से आपको ड्रॉप करना है, हटाना है।
28 लीटर। तो क्या करोगे अब ये 28 लीटर, अभी इसका रेशियो देखो है तो ये पांच ही दो का रेशियो, तो 28 लीटर क्योंकि रेशियो से निकलेगा तो पांच दो सात, सात बराबर 28 के एक बराबर चार के, सात बराबर 28 के, मेरी बात सुन रहे हो ना, मैं हटा हुआ हूं, सात बराबर 28 के एक बराबर चार के, तो पांच बराबर 20, यानी 20 लीटर इससे मिल्क हटेगा, और दो बराबर आठ के, क्योंकि सात बराबर 28 तो एक बराबर चार, पांच बराबर 20, दो बराबर आठ के। तो अब हमारा जो मिल्क आया वो अब मिल्क हो गया हमारा 80 लीटर और वाटर हो गया 32 लीटर। लेकिन आगे कह रहा है मिश्रण में उतनी ही मात्रा में पानी मिला दिया, यानी 32 28 निकाला था, 28 लीटर इसमें हमने वाटर मिला दिया। मैं कलर बदल रहा हूं जानबूझ के कि सारे पॉइंट क्लियर हो। यहां पर आपने वाटर मिला दिया, यानी फिर से ये पतीला ये 80 लीटर हो गया और ये 60 लीटर हो गया। 80 और 60 हुआ ना, बोलो हाँ कि सर जी आप तो सही कह रहे हो। अरे 80 और 60 हुआ कि नहीं हुआ? मतलब आप ये समझो मैं मिल्क मैन हूं, पहले बात सुनना, मुझे 140 लीटर के माल किसी को सप्लाई करना है। अब मैं अपने स्टेट से कहीं जा रहा हूं तो मालूम चला टोल टैक्स मिल गया कि सर जी पैसा दो टोल टैक्स। हमने कहा पैसा कहाँ मेरे पास, दूध है तो ले लो, आप कहते हो दे दो 28 लीटर। हमने आपको 28 लीटर प्योर मिल्क था उस टाइम, पानी कहाँ झुका था, पर उसमें पहले से ही पानी मिला रहता है, साफ सुथरी बात है, वो कसम खाओ चाहे ना खाओ मिला होता है। तो हमने 28 लीटर आपको दे दिया। अब कस्टमर को तो हमको देना है 140, हम गए आगे, हमने उठाया 28 लीटर पानी उसमें झोंक दिया, फिर से हमारे पास 140 हो गया। ये है पहला केस, समझ रहे हो? तो पहला केस ये हो गया, बहुत लंबा बताएंगे आपको, मजा आएगा। पहले बोलो हाँ। तो फिर से हमारे पतीले में 140 हुआ, फिर मालूम चला फिर से ये चीज हमारी दोहराई जा रही है दो बार। कह रहा है यदि इस प्रक्रिया को दो बार दोहराया जाता है, यदि इस प्रक्रिया को दो बार दोहराया जाता है, एक बार तो मतलब ये हो गया, अब इसको दो बार दोहराना है, तो अब पहली बार दोहराएंगे फिर दूसरी बार दोहराएंगे, दो बार, यानी टोटल तीन बार हो रहा है, ठीक है। सेम अमाउंट ऑफ वाटर, कह रहा है if the process is respected twice, sorry repeated twice, what will be the quantity. अब फिर से हम केस टू की ओर जाएं। अब यहां समझना, यहां से आपको बहुत मजा आएगा। फिर से 28 लीटर निकालना है। अब ये 28 लीटर किस रेशियो से निकलेगा इसको समझो। अब ये 80, 80 ये है और ये 60, 4 और 3 का रेशियो हो गया।
तो अब ये सात, सात बराबर अट्ठाईस के तो एक बराबर, हाँ सात बराबर अट्ठाईस के तो एक बराबर चार के, तो चार इससे चार गुणे चार यानी सोलह लीटर इसमें कम कर दोगे तो अब हमारे पास मिल्क बचेगा चौसठ लीटर। और वाटर चार ते बारह, साठ में बारह गया तो अड़तालीस लीटर पानी बचा। लेकिन फिर हम टैलेंटेड आदमी, हमने अट्ठाईस लीटर का झोंक दिया, पानी फिर झोंक दिया, अट्ठाईस लीटर क्या झोंक दिया, पानी झोंक दिया, फिर से हमारा पतीला देखो एक सौ चालीस हो गया कि नहीं। फिर केस थ्री की ओर जाएंगे, अब मजा आएगा। कुछ तो बोर हो गए होंगे, का का बताए पड़ा है भैया, ऑफलाइन के तरीके पढ़ना है तो चीजों को सीखना है, हाँ हवा में नहीं। फिर अट्ठाईस लीटर अगर हम निकाल रहे हैं मेरे दोस्त, तो मेरे बात को समझना, अब इनका रेशियो लेना पड़ेगा। ये चौसठ और ये हो गया छिहत्तर, चौसठ छिहत्तर, इसको कुन्ने में लिख के दिखा दें, यहां चौसठ और ये छिहत्तर, और अगर इसका रेशियो लेना है तो चौसठ चार से सोलह बार और उन्नीस सौ का छिहत्तर, यानी सोलह और नौ के उन्नीस के रेशियो से। अब इसका रेशियो आएगा सोलह और उन्नीस, अब इस रेशियो से निकलेगा अट्ठाईस लीटर। तो अब ये हो गया पैंतीस, पैंतीस बराबर अट्ठाईस के, तो ये चीज हम यहां लिख रहे हैं पैंतीस बराबर अट्ठाईस के, ये तो दिखाना पड़ेगा ना, एक बराबर अट्ठाईस बटा पैंतीस यानी चार बटा पांच, एक बराबर चार बटा पांच। तो अगर मुझे सोलह का मान चाहिए तो सोलह का गुणा यहां करोगे, यानी चौसठ बटा पांच, और चौसठ बटा पांच को हम बारह पॉइंट आठ बोलेंगे, समझ गए। तो इससे अब जो निकलेगा मिल्क वो बारह दशमलव आठ निकलेगा, मिल्क बारह दशमलव आठ। आगे हमसे दूध ही पूछ रहा है तो वाटर को हम नहीं सॉल्व कर रहे हैं, इससे ये कम कर दो तो बीस ऐसे आ गया, तीन में से दो गया, एक ऐसे आ गया, इक्यावन पॉइंट टू। तो अब हमारे पतीले में प्योर मिल्क इक्यावन पॉइंट टू लीटर होगा। सब बोर हो गए, पर क्या करें, मेरा मन था सिखाने का तो मैंने सिखाया। ये इसका एक्चुअल प्रोसेस है सीखने का, ठीक है। फिलहाल पेपर में कभी ऐसे ना कर देना जो तुमको ऐसे करके डस आए। अभी सीखने के हिसाब से ये पहला प्रोसेस है। उम्मीद है सबको ये क्लियर आया होगा। नहीं समझ में आया तो वीडियो को फिर से देखना, मैंने बड़े आराम से सिखाया है। अब मार्केट में इसका शॉर्टकट, और शॉर्टकट से ही पूरी दुनिया कर रही है जो पढ़ने वाले बच्चे। तो शॉर्टकट देखिए, अब सुनो फिर से क्वेश्चन, अब अब मजा आएगा। अब इस पैटर्न के भी पांच सात क्वेश्चन आएंगे, आपको लगा फर्जी बैंक पीओ फर्जी क्वेश्चन, आईबीपीएस बैंक पीओ फर्जी क्वेश्चन, पर यह अच्छा क्वेश्चन है। दूध और पानी के एक मिश्रण में एक सौ चालीस लीटर मिल्क और वाटर, हमने फिर से वही लिखा एक सौ चालीस लीटर, और इसमें पांच और दो का रेशियो है।
पांच दो सात होता है, सात बराबर 140 के, तो पांच बराबर 100 लीटर मिल्क हो जाएगा। और वाटर मेरे भाई, क्योंकि ये अच्छा क्वेश्चन है, 40 लीटर, तो एक आध बार तो ऐसे करना पड़ेगा। अब क्वेश्चन को बहुत बारीकी से लेते हैं। अब इस चीज को भूल जाओ कि पांच और दो का रेशियो है। अब ये समझो कि एक पतीला है, अब उसको भूल जाओ कि पांच सात दो का रेशियो, वो बाद में काम आएगा। एक पतीला है जिसमें 140 लीटर दूध और पानी का मिश्रण है। अब पांच दो भूल जाओ, इसमें से 28 लीटर हम मिश्रण निकालते हैं और फिर पानी झोंकते हैं, फिर निकालते हैं, फिर पानी झोंकते हैं, फिर निकालते हैं, फिर पानी झोंकते हैं। यानी अब हम रेशियो का बिल्कुल हाईटेक वर्जन ला रहे हैं। 28 लीटर आप निकालते हो आउट ऑफ 140 से, यानी एक बटा पांच माल आप निकाल लेते हो। यानी कोई चीज पहले पांच थी, आपने एक निकाल लिया तो अब वो चीज बच गई चार। पांच थी, एक निकाला चार, पांच थी, एक निकाला चार। और ये प्रोसेस आपने तीन बार किया, क्योंकि दो बार तो दोहराया है और एक बार पहले किया, तो तीन बार किया, यानी ये क्यूबिक कर दिया। और ये चीज पहले मिल्क था 125 यूनिट, यूनिट समझ लो, और अब ये चौसठ बचा। पहले मिल्क था 125, पर अब क्या बचा चौसठ। हमसे अंतिम मिश्रण पूछ रहा है, तो ये जो 125 आया है मेरे दोस्त, ये 125 आया है ना, हमारे पास मिल्क तो 100 लीटर था ना, तो यही 125 बराबर 100 लीटर के। तो मेरे भाई मेरे दोस्त, 100 बटा 125, चार बटा पांच, यानी इस वैल्यू में चार बटा पांच का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा। तो इसमें भी चार बटा पांच कर लो, दो सौ छप्पन बटा पांच, यानी पांच से भाग दोगे इक्यावन point two. C is the right answer. आप किताब में देखना तो उसमें पता नहीं का कर दिया है, समझे में नहीं आएगा। ये सॉल्यूशन है वन ऑफ द बेस्ट. ये सॉल्यूशन सिखाने के पॉइंट ऑफ व्यू से कि एक्चुअल क्या होता है, अंदर कितने ऑपरेशन चल रहे होते हैं, वाई दिस कोला वाली वाले, वो आपके सामने है। लेकिन अब बात आती है पेपर में करने की, तो ये है, एक बार फिर से समझो, क्योंकि अभी ये तीन चार बार आएगा और उसमें ये पांच दो नहीं तो, तो और आसान देगा। शुरुआत के दस क्वेश्चन अच्छे हैं, शुरुआत के काफी अच्छे हैं, तो इसके बाद तो सब हल्के हल्के हैं, ठीक है। वो फिर वही है जो ट्रेडिशनल सब जगह आ रहे हैं, पर थोड़े से अच्छे हैं शुरुआत के। 140 लीटर माल था हमारे पास, पांच और दो के रेशियो था, बोलो हाँ। अब पांच दो होता है सात बराबर एक चालीस, पांच बराबर सौ के, दो बराबर चालीस के, बोलो हाँ। अब इसको भूल जाओ, अब ये समझो कि 140 माल था, उससे 28 लीटर निकालते हैं, 28 लीटर पानी, 28 लीटर निकालते हैं, फिर पानी, 28 लीटर निकालते हैं पानी, तो 28 बटा एक सौ चालीस, यानी पांच माल था, एक निकालते हो।
पांच से एक निकाला तो बचेगा माल कितना, चार। और ये प्रोसेस कितनी बार हो रहा है, तीन बार हो रहा है, तो क्यूबिक यानी 125 64 का रेशियो। पर एक्चुअल में मिल्क था 100 लीटर, तो 125 बराबर 100 के, तो एक बराबर चार बटा पांच, एक सौ पच्चीस चार बटा पांच करोगे 100 आएगा, समझ गए ना। चौसठ में चार बटा पांच करोगे इक्यावन पॉइंट टू। अब ठोक देना लाइक, और अगर ये बात समझ में आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और चार लोगों को कम से कम शेयर करना, अगर आपको ये लगता है कि ये टीचर मेहनत कर रहा है, अगर आपको लगता है। चले हाँ भाई, सीधी सी बात, पढ़ाने में मजा तभी है ना जब ज्यादा से ज्यादा लोग हमसे जुड़े, तभी तो निःशुल्क पढ़ा पाऊंगा मैं। एक जार में 120 लीटर दूध और पानी का मिश्रण है, जार में दूध और पानी का अनुपात पांच और तीन है। एक्स लीटर मिश्रण निकाला गया और उसकी जगह दूध और पानी का अंतर 24 लीटर हो जाता है, तो एक्स का मान क्या होगा, एक्स का मान क्या होगा। अब देखो मैं सब किताब से हटकर ही बताऊं तो मेरे दोस्त, मेरे दोस्त सिखाऊंगा। और पहला फिर से थोड़ा सा बेसिक, थोड़ा सा बेसिक, इत्तू सा, उसके बाद कोनो बेसिक नहीं, सब में धुआं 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 धुआं। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा बेसिक और हाँ फिर से समझो इस क्वेश्चन को, इसको हम दो बार फिर से लेंगे। पहले बेसिक समझो, हल्का सा, ज्यादा नहीं, ज्यादा बड़ा बेसिक नहीं, जैसा बोल रहा बस उतना ही बेसिक। फिर 120 लीटर दूध और पानी का मिश्रण है, 120 लीटर, तो कोई मिक्सचर था 120 लीटर मिल्क एंड वाटर है, मिल्क एंड वाटर, और जिसका रेशियो है पांच और तीन। दोस्तों अब यहां पर देखो पांच तीन क्या होता है, तो कहोगे सर जी पांच तीन जो होता है वो होता है आठ, आठ बराबर 120 तो एक बराबर पंद्रह। भाई पांच तीन आठ, आठ बराबर 120 तो एक बराबर पंद्रह, तो पांच बराबर पचहत्तर, यानी पचहत्तर लीटर मिल्क है, और तीन बराबर पंद्रह त्याय पैंतालीस, पैंतालीस लीटर वाटर। अब कह रहा है आगे, कहता है भैया एक्स लीटर मिश्रण को निकाल दिया जाता है और दूध और पानी का अंतर 24 हो जाता है। अब एक्स लीटर निकालोगे ना मेरे भाई तो दोनों से निकलेगा। दोनों से कैसे भाई, ये 75 था, 75 लीटर, और ये 45 लीटर। अब इससे अगर एक्स लीटर माल निकालो, मैं जानबूझ के बेसिक बता रहा हूं कि पांच तीन से आप एक्स लीटर चीज को निकाल लो तो ऐसे पढ़ोगे पांच तीन आठ, एक बराबर एक्स बाई एट, तो पांच बराबर पांच बटा आठ एक्स माल को निकाल रहे हो, और तीन बराबर तीन बराबर तो तीन एक्स बटा आठ माल को निकाल लो, यानी इससे जो निकलेगा, कलर बदल दूं, इससे जो निकलेगा वो पांच बटा आठ एक्स निकलेगा, और इससे जो निकलेगा वो थ्री एक्स बटा आठ निकलेगा। और ऐसा करने पर अंतर 24 लीटर का आ रहा है, यानी इन दोनों का जो अंतर है वो 24 आ रहा है।
ठीक है, ये ना सोचना कि Prakash Sir इतना बड़ा बता रहे हैं, मैं बता रहा हूं, मैं शॉर्टकट बताऊंगा, ठीक है। पहले सीखने पर विश्वास करो कि सीखा क्या जाता है। अब जो भाषा बोला हम तो उसी से चले, तो करना क्या है मेरे भाई, 75 से 45 गया तो ये 30 आ गया, लेकिन अब ये ये तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो माइनस का पांच बटा एक्स माइनस का तीन बटा एक्स, तो माइनस का दो बटा एक्स, यानी माइनस का एक्स बटा एट आ गया, सॉरी एक्स बाई फोर। भाई पांच एक्स पांच बटा आठ, तीन बटा आठ, तो दो बटा आठ आया, दो बटा आठ को क्या बोलते हैं, एक बटा चार, और ये चौबीस की हो गया। इससे घटा लो तो छह बराबर एक्स बाई फोर के एक्स बराबर छह चौको चौबीस, यानी चौबीस लीटर एक्स का मान हो गया। कैसा लगा? ज्यादा बड़ा ये भी नहीं है। तो जब हम इससे ज्यादा शॉर्टकट जानते हैं तो क्यों नहीं सिखाएंगे देशवासियों को? बोलो बोलो, टेल टेल। उम्मीद है ये बात सारा मासूम बच्चा सीख गया होगा, ना तो कहना ही नहीं। क्लियर है? अब इसी क्वेश्चन को फिर से सीखो, ना समझ में आया तो वीडियो को दोबारा देख लेना, आ जाएगा समझ में वो एक ही बार में। अब इसको हम तीन स्टार लगा रहे कि आप यहां से एक प्रोसेस को भी जानो बड़े आराम से। एक जार में 120 लीटर दूध और पानी का रेशियो था, यानी ये एक जार था जो कि 120 लीटर था, और इसमें मिल्क एंड वाटर का जो रेशियो था वो फाइव इस टू थ्री था। हमें कोई तकलीफ नहीं। हमसे कहता है प्रभु जी हमने इससे एक्स लीटर माल को निकाल लिया। हमने कहा बहुत सुंदर बहुत सुंदर, तो बताओ रेशियो क्या होगा? और फिर से रेशियो वही पांच और तीन का होगा। अब बच्चा घबरा गया कि सर आप तो सस्ता नशा करके पढ़ा रहे हो। हाँ हाँ, दोपहर के एक बज रहे हैं, आप सस्ता नशा कर रहे हो, अरे शाम को कर लेना था, आप तो सुबह सुबह करके बैठे हो। नहीं मेरे दोस्त, सस्ता नशा नहीं है। समझो, कोई चीज आपने बनाई जिस रेशियो से, मान लो सुबह बनाते हो चाय, चार पांच लोगों की चाय घर में बनती है, ठीक है, कुछ के यहाँ ज्यादा लोगों की बनती है, कुछ के यहाँ कम लोगों की, वो बात की बात है। अब उससे सबको सबको आधी आधी कप चाय दी जाए तो क्या सबका टेस्ट अलग हो जाता है? बोलो बोलो, चाय जिस रेशियो से बनाई होगी उसी रेशियो से सबका टेस्ट होगा। समझ में आया कि नहीं आया? कहने का मतलब यह है कि मान लो आपने कोई भी चीज बनाई, उससे कुछ भी पार्ट आपने निकाल लिया, लेकिन उसमें जो रेशियो है मिला हुआ माल वो उसी रेशियो से रहेगा, तभी तो वही स्वाद रहता है ना। यानी पांच और तीन के रेशियो से कोई मिक्सचर था जो 120 लीटर, उससे हमने एक्स लीटर निकाल दिया, तो मिल्क और वाटर का रेशियो तो वही रहेगा। हाँ, क्वांटिटी आपकी कम हो गई। अब जो क्वांटिटी है वो एक्चुअल में 120 माइनस एक्स है।
क्या मेरी बात आप तक पहुंच रही है? अगर पहुंच रही है तो बोलना हाँ सर मुझे समझ में ये बात आ रही है। समझ गए? अब देखो मेरे दोस्त, यानी आपने कोई भी मिक्सचर है, दुनिया का कोई भी मिक्सचर, उससे कुछ लीटर निकाल लिया, मिल्क और वाटर नहीं निकलता, कुछ लीटर माल निकाल लिया तो वही रेशियो रहता है। ये बात आज से याद रखना है, इसलिए लाल कलर लिख दिया मैंने। अब सुनना, अब हमसे कहता है कि सर जी तो जार में दूध और पानी का अंतर 24 हो जाता है। <laughs> हिन देखो, हिन हिन दया, हिन अंतर दो दुई है, ई कहते हैं कि 24 हो जाता है। हाईटेक हाईटेक हाईटेक, तो एक बराबर 12 के हुआ ना, तो 5 बराबर 60 के, यानी इस वक्त मिल्क 60 लीटर है और 3 बराबर 36 के, तो वाटर कितना है? 36 लीटर है। 60 36 60 36। और टोटल अगर मैं बात करूं दया, टोटल, टोटल की बात करूं तो 60 36 96 लीटर होता है। पहले था 120, आज है 96, दोनों का अंतर कितना है? तो कहोगे मुस्कुरा के सर 24 ही तो होता है, क्योंकि 120 में 96 घटाओगे 24 आएगा, 24 आएगा, 24। आने वाले से समय में हम लोग ऐसे ही खेलेंगे, ये नहीं कि ये, ये इस टाइप से सजाएं, ये सब नहीं कि इस टाइप से आपको बताएं, लेकिन मेरे भाई पढ़ना चाहिए, पढ़ना चाहिए। पढ़ना भी एक कला है, उसको सीखना चाहिए। और सिलेक्शन लेना है तो अपने जैसे चार लोगों को स्वयं पढ़ाना भी चाहिए। सर ये कौन सी बात कर रहे हो, हम तो पुलिस की तैयारी कर रहे हो, आप तो करो पढ़ाना चाहिए। हाँ मेरे भाई, जब तक दो चार को आप वो चीज सिखाओगे तभी तो आपके अंदर आएगी ना। वो परफेक्ट बने ना बने वो बात की बात है, आप परफेक्ट बन जाओगे, आपका सिलेक्शन होगा। हाँ वो उस टाइम वो अगर मान लो टू जी है तो आपके पढ़ाने से वो थ्री जी हो जाएंगे, फोर जी हो जाएंगे, लेकिन आपने उनको पढ़ाया एक दो बार तो आप सीधे टेन जी वर्धन। पेपर में देखा अच्छा ये क्वेश्चन, जय माता दी, आंसर। कैसे? क्योंकि क्वेश्चन देखकर मालूम चलेगा कि आपको पेन चलाना है छोड़ देना है। समझ गए? बात समझ में आया? जैसे हम ही आपको इतने मोहब्बत से पढ़ा रहे हैं ये चीज, तो ये क्या हम पहली बार जिंदगी में पढ़ाए? मैंने ऑफलाइन बैचेस पढ़ाए हुए हैं, भर भर के पढ़ाए हुए हैं, और बहुत सी कोचिंग, नाम भी सुना होगा, महिंद्रा एजुकेशन प्राइवेट लिमिटेड एक जमाने में बहुत फेमस था, कैरियर पावर जिसे अड्डा 24/7 बहुत फेमस था एक जमाने में, अभी भी है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। फिर आपने पैरामाउंट का नाम सुना होगा, ठीक है, कानपुर लखनऊ, वहां पर भी पढ़ाया, उसका भी नाम सुना होगा एक जमाने में, बहुत एसएससी के लिए फेमस था। अब समय हर चीज बदलाव होता है, ठीक है, फेमस अभी भी है, इनके बिजनेस चल रहे हैं, वो बात की बात है। बिजनेस क्या, बच्चे आते हैं पढ़ते हैं, ये भी एक अब कह दो व्यापार है, कुछ भी आप समझ सकते हो, ठीक है, कुछ भी समझ सकते हो, ठीक है। कुल मिलाकर आपके भविष्य को बेहतर किया जाता है ऑफलाइन कोचिंगों में, मोटा मोटा बात यह है आपके भविष्य को। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 4 आते हैं, ज्ञान दे दिया तो जरा आप इसको करके दिखाओ।
कहता है एक बर्तन में दूध और पानी का 48 लीटर है, जिसमें दूध पानी से 3 गुना है, इसमें से 10 लीटर मिश्रण निकाला और 20 लीटर शुद्ध पानी मिला दिया, तो अंतिम मिश्रण में पानी और दूध का मिक्सचर क्या होगा? अब तो ये तो कांड करके बैठा क्वेश्चन। अब ये बेसिक से ही होगा, इसीलिए मैं बेसिक सिखा रहा था, समझे नहीं क्यों? क्योंकि इसने 10 लीटर निकाला और 20 लीटर झोंक दिया। अब कह रहा है ये, और जिसने बच्चा सोचा हाईटेक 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 तो खेला। अब ये बेसिक से कर लो, जो स्टेप सिखा रहे हैं बस उसी से हो गया, कुछ नहीं करना, हो गया, खत्म होता, छोड़ दो। ए, कराऊंगा। एक बर्तन में दूध और पानी का 48 लीटर है, कितना? 48 लीटर, जिसमें से दूध पानी से 3 गुना है, 3 गुना है, यानी मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो थ्री इज टू वन है। मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो थ्री इज टू वन है, थ्री इज टू वन है, थ्री इज टू वन है। बोलो हाँ, बोलो हाँ। मिल्क और वाटर का रेशियो थ्री इज टू वन है, थ्री इज टू वन है। इसमें से 10 लीटर मिश्रण निकाला गया। अब सुनना मेरे भाई, सुनना सुनना, अब 10 लीटर निकाल के 20 लीटर, अभी तक जितना क्वेश्चन था कि सेम निकाला सेम मिलाया, यहां कह रहा 10 निकालो 20 मिलाओ, तो दोनों में तो खेला है ना मेरे भाई। तो आप करना क्या है कि अगर हम इससे 10 लीटर निकालते हैं और 20 लीटर शुद्ध पानी मिलाते तो अंतिम मिश्रण में पानी और दूध की मात्रा का अंतर चाहिए। करने को तो वैसे मैं भी कर सकता हूं, इसको भी दो बार बताऊंगा, ठीक है। पहला तो जो मैं बताने वाला हूं उससे बताऊंगा और दूसरा प्रकाश डालूंगा। अब मेरे दिमाग में काम कर रहा तो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। पहले पहले तो जैसा मेरे दिमाग में पहला है वही बताएंगे। देखो हाँ, कभी कभी टेंजी वजन चलता है ना सब, तो 3 और 1 का रेशियो, 3 और 1 कितना होता है? 4, 4 बराबर 48 के, 4 बराबर 48 के तो 1 बराबर 12 के, 3 बराबर 36 के तो 1 बराबर 12 के। कोई तकलीफ नहीं यहां तक। अब हमसे कहता है कि प्रभु 10 लीटर मिश्रण निकाल लिया जाता है, 10 लीटर निकालोगे तो वो 3 और 1 के रेशियो से ही निकलेंगे। भाई ये 36 और 12 का रेशियो यही है, 3 और 1, तो ये 3 और 1 होता है 4 बराबर 10 के, तो 1 बराबर 2.5 के, यानी इससे जो निकलेगा 2.5 तीना 7.5 लीटर निकलेगा और इससे निकलेगा 2.5 लीटर, यानी ये तो 9.5 लीटर हो गया और ये।
पंद्रह आठ अट्ठाईस पॉइंट पांच हो गया। और हमसे कहता है कि प्रभु दीनानाथ इसमें 20 लीटर शुद्ध पानी मिला दिया जाता है। तो 20 लीटर शुद्ध पानी, तो ये तो वाटर ये है, इसमें 20 लीटर मिला दो। अब इसका वैल्यू रेशियो हो गया twenty nine is to five और ये हो गया अट्ठाईस इस टू फाइव। और हमसे कहता है अंतिम मिश्रण में पानी और दूध की मात्रा के बीच का अंतर क्या होगा? साढ़े अट्ठाईस साढ़े उनतीस का अंतर एक लीटर होता है। साढ़े अट्ठाईस साढ़े उनतीस का जो अंतर आएगा वो एक लीटर होता है, एक लीटर। फिलहाल बेस्ट तरीका मुझे अब यही लगने लगा है, सोच रहा था दूसरा बताऊं पर बेस्ट तो मुझे यही लग रहा है, दूसरा बताने की जरूरत ही नहीं, यही सही है भाई। दस लीटर निकालोगे तो रेशियो थ्री टू वन ही करेगा, और फिर बीस लीटर शुद्ध पानी मिला रहे हो तो पानी वाली चीज में पानी मिलेगा, मिल्क तो वही रहेगा, और अंतिम मिश्रण में दूध पानी का अंतर। यही तरीका है, नेक्स्ट तरीका नहीं बताएंगे, बताएंगे क्या फंस जाएंगे ज्यादा ज्ञान देंगे तो, यही बेहतर है। चौथा एक बार फिर समझा देते हैं, समझो। एक मिक्सचर था अड़तालीस लीटर का, इसमें मिल्क और वाटर का रेशियो थ्री टू वन था, तीन और एक चार, चार बराबर दस के, एक बराबर ढाई के, तीन बराबर, अब वो तो छत्तीस हो गया, वो इससे हो गया, वो तो ब्लू कलर वाला तो समझ ही गए, तो इससे तीन साढ़े सात लीटर निकालोगे, इससे ढाई लीटर, तो यहां पर अट्ठाईस पॉइंट पांच, नाइन पॉइंट पांच। कहता बीस लीटर पानी झोंक दो तो पानी पानी वाली जगह, यानी पानी उनतीस पॉइंट पांच और मिल्क अट्ठाईस पॉइंट पांच, अंतर पूछा गया एक लीटर। ऐसे ही करो, कोई बड़ा स्टेप नहीं है। मजा आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा, नहीं आ रहा तो आएगा एक दिन। प्यारा क्वेश्चन देख लो, आईबीपीएस आरआरबी ऑफिसर स्केल वन, समझे नहीं, पीओ बैंक पीओ का क्वेश्चन है, स्केल वन, बढ़िया क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन सर जी क्या है, अब तो हमको डरने लगने लगा, हम भी डर रहे हैं। सुनो, कहता दूध और पानी के मिश्रण में पानी 25% है। क्या है? दूध और पानी के मिश्रण में पानी 25% है। बहुत अच्छी बात है। देखो मिल्क और वाटर, आप बताओ अगर 25% वाटर है तो 75% मिल्क होगा कि नहीं? तो इसका रेशियो तो थ्री टू वन आ गया। क्या इसमें किसी को तकलीफ? कहे तो सर बिल्कुल नहीं। सर जी वाटर तो आप 25% तो मिल्क 75%, रेशियो थ्री टू वन। फिर हमसे कहता है दूध वाला।
20 लीटर मिश्रण बेचता है। अब 20 लीटर मिश्रण बेचता है तो इसी से 20 लीटर निकाल देगा, तो 20 लीटर निकाल दिया इससे जो भी क्वांटिटी थी, फिर भी रेशियो तो यही रहेगा थ्री इज टू वन, क्योंकि थोड़ी देर पहले तो यही ज्ञान दिया था मैंने इस वाले में। देखो इससे एक्स लीटर निकाला तो रेशियो यही रखा, तो फिर हम बदलाव क्यों करेंगे भाई? मिल्क और वाटर का रेशियो थ्री इज टू वन है और इससे आपने अगर 20 लीटर निकाल दिया है तो रेशियो थ्री इज टू वन ही हो जाएगा, थ्री इज टू वन हो जाएगा। अरे मुस्कुराना मगर प्यार से। फिर हमसे कहता है कि प्रभु दीनानाथ, दीनानाथ, और साथ ही 15 लीटर दूध और 15 लीटर पानी मिलाता है, यानी 15 लीटर दूध मिला रहा है, 15 लीटर। इसी टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको बता दूं, ओपन बता रहा हूं, इसी टाइप का क्वेश्चन अभी कांस्टेबल के एग्जाम में आया, उसमें शायद ऑफिसर ऑफिसर करके कुछ दिया हुआ था, जहां हमने बहुत हाईटेक बताया था, ठीक है, यूपी कांस्टेबल में 3 स्टार सेम पैटर्न पे, बस थोड़ा सा उसमें कुछ और करना था। फिर कहता है कि 15 लीटर दूध 15 लीटर पानी मिला देते हैं, बहुत अच्छी बात है, इस लाइन को अभी ध्यान रखेंगे। अब दूध की सांद्रता पानी से 150% अधिक है, यानी पहले समझना, पानी अगर 100% है तो दूध 250% हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 150% अधिक है, तो इसका अंतर 150% आया। और अगर हम इसका रेशियो देखते हैं तो 50 से ये 5 बार में गया, 50 से ये 5 बार में, और 50 से ये 2 बार में। और इस चीज को मन में रखा जाता है, किसी को बताया नहीं जाता है, ये मन में ही रखा गया। तो रेशियो आ गया फाइव इज टू टू का। सर कैसे भाई? ये 100%, 150% जोड़ोगे तो 250%, दोनों का रेशियो 5 और 2, ये मन में रखो। और सुनो, ये रेशियो आया कैसे दया, ये रेशियो आया कैसे, आया कैसे? हाईलाइटर आओ आओ मेरे हाईलाइटर, इस लाइन से आया, इस लाइन से आया। हाईलाइटर हाईलाइट करो इस समाज को। दिख रहा है ना? दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, भूल चूक लेनी देनी। यानी 15 लीटर जोड़ने पर यह आया और 15 लीटर जोड़ने पर यह आया। अब इसको करना कैसे भाई? 3 और 1 के रेशियो था, हमने 15-15 लीटर दोनों मिलाया, नया रेशियो 5 और 2 आया। यानी एक तरीके से आपने पढ़ा होगा, आ, आ, प्रॉफिट लॉस में भी पढ़ा होगा, परसेंटेज में, इनकम एक्सपेंडिचर सेविंग। मान लो इनकम ये, एक्सपेंडिचर ये, सेविंग ये, तो हमने कैसे सिखाया था? क्रॉस करके ऐसे।
ये 75, ये 30, अंतर आया 45 का। ये 6, ये 5, अंतर आया 1, 1 बराबर 45 के, 1 बराबर 45 के, 1 बराबर 45 के, तो 3 बराबर 135 के और 1 बराबर 45 के। अगर टोटल जोड़ें, ये टोटल, तो ये 180 लीटर हो गया। अब 20 लीटर मेन पतीले से हमने कम किया था तो मेन पतीले में 200 लीटर हो जाएगा, क्योंकि 200 लीटर में से 20 गया तो 180। क्या मूल मिश्रण में दूध की मात्रा, यानी ये 3 और 1 4, 4 बराबर 200 के, 4 बराबर 200 के, 4 बराबर 200 के, तो 1 बराबर 50 के। जब 4 बराबर 200 के तो 1 बराबर किसके, 50 के। और मेरे दोस्त जब 1 बराबर 50 के और हमसे कहता है दया मूल मिश्रण में दूध की मात्रा, जब 1 बराबर 50 के तो 3 बराबर किसके, 1 बराबर 50 तो 3 बराबर 150, 150 लीटर आंसर। और ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है मेरे भाई, आप अगर मुझ पे 1% ट्रस्ट करते हो तो बहुत प्यारा क्वेश्चन। 150 लीटर आंसर आएगा। और सबसे प्यारा सॉल्यूशन आपको मैं करा रहा हूं यूट्यूब के इतिहास में इस चैप्टर का, ओपन बता रहा हूं, आप गूगल में सर्च करना। और जिस हिसाब से आपको अभी सिर्फ 4 5 9 ही क्वेश्चन पढ़ाए हैं ना, यही लग रहा है ना, कुछ क्वेश्चन को दो दो बार समझा रहा हूं, वो भी इंक्लूडेड है। यहां आपको सिखा रहा हूं, इससे हाईटेक तरीका इसका होता ही नहीं, या तो रट के बैठेगा टीचर। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है? अब भविष्य में कर दें, अब हम भी इंसान ही हैं, अब कोई और अच्छा बेहतर हो जाए समाज में, और होते हैं, ऐसा नहीं है। हम ये कहते हैं कि हम ही बेहतर हैं तो ये गलत है, ये फिर मतलब समझ लो और भी लोग बेहतर हैं और वो भी नए नए तरीके निकालते हैं, हमें उनसे भी सीखना चाहिए, यही सत्य है। ठीक है, समझे नहीं? कभी जीवन में सक्सेस अगर कोई पूछे कि सक्सेस क्या है, तो मैं सक्सेस हो गया, यानी आपने वहां पर फुल स्टॉप लगा दिया। सक्सेस में कभी फुल स्टॉप नहीं लगता, हमेशा कॉमा लगता। समझे कि नहीं समझे? यानी मैथ हमने ये वाली किताब पढ़ा दी, कहते हम ही बेहतर है, तो हमने अपने जीवन में फुल स्टॉप लगा दिया। तो ये सक्सेस नहीं, कॉमा लगाते लगाते आगे, आज ये किताब कंप्लीट की, कल वो की, तो हम एक तरीके से सही रास्ते में जा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप सीढ़ी चढ़ रहे हैं। वैसे आपका सिलेक्शन भी कभी रुकना नहीं है, जीवन जिंदगी ही दौड़ है। कहता दूध और पानी के मिश्रण में और खुश कोई नहीं है, ये भी समझो, ये भी नहीं। अब कहते सर यहां तक कि आप देख रहे हो आजकल देख रहे हो सेबी, सेबी के जो मैडम है उन पे एलिगेशन दुनिया भर के लग रहे हैं कि आईसीआईसीआई से पैसा कमाया, हिंडनबर्ग ने उनको मतलब अडानी से कमाया या कहीं से कमाया, और कितनी बड़ी पोस्ट में बैठे हैं। तो आप खुद ही समझो कि आजकल खुश कोई भी नहीं। आप कोई किसी का भी आईएएस पीसीएस, आईएएस पीसीएस में चले जाओ, मालूम चला फला आईएएस ने इतना घोटाला कर दिया, मालूम चला मंत्री में आ जाओ, फला मंत्री ने इधर की जमीन हथियार ली, इधर का मॉल हथियार लिया, समझ गए? यानी खुश कोई नहीं। यही सत्य है। हमें आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती रहती है। मुद्दा ये। अब मान लो मैं ही हूं, मान लो आज मेरे दो लाख सब्सक्राइबर, थोड़ी ज्ञान की बातें भी जरूरी होती हैं। दो लाख सब्सक्राइबर है, किसी के दस हजार है, तो कोई ये सोच रहा होगा कि हमारे एक लाख हो जाए, हम सोच रहे हैं कि हमारे एक मिलियन हो जाए, मतलब दस लाख। फिर दस, दस, जब दस लाख हो जाएंगे तो हम सोचेंगे दो मिलियन हो जाए, फिर दो मिलियन तो हम सीधे सोचेंगे सीधे एक करोड़ हो जाए। आत्मा तृप्त ही नहीं होती। ऐसा भगवान ने हम लोगों को बनाकर भेजा है। समझ गए नहीं? चलिए क्वेश्चन पे प्रकाश डालते हैं। ठीक है, कहता है दूध और पानी के मिश्रण में साठ परसेंट दूध है और शेष पानी है। दूध और पानी के अनुपात को आपस में बदलने के लिए मिश्रण में कितना पानी मिलाया जाए? बड़े बेसिक वे में करोगे तो जल्दी हो जाएगा। दूध और पानी के मिश्रण में साठ परसेंट दूध है, तो मिल्क और वाटर का रेशियो है, हमसे कहता है साठ परसेंट मिल्क, तो वाटर चालीस परसेंट होगा। अगर मैं रेशियो देखूं तो थ्री इज टू टू है। बोलो हाँ ना तो बोलना ही नहीं, तुरंत दिल टूटता है मेरा। अब कहता है हमसे प्रभु दूध और पानी के अनुपात को आपस में बदलने के लिए, यानी जो ये तीन और दो का रेशियो है, हमें अब दो और तीन का रेशियो लाना है। तो मिश्रण में कितना पानी मिलाया जाए? अब यहां समझो, मिलाया पानी गया है यानी वाटर, मिल्क तो नहीं, यानी मिल्क नहीं तो मिल्क दोनों केस में वही होने चाहिए जो पहले था। पहले तीन है यहां दो है, पहले तीन है यहां दो है, तो भैया दो का यहां गुणा कर लो और यहां तीन का कर लो, तो देखो मिल्क हमारा वही हो गया, मिल्क हमारा वही हो गया। अब ये चार है और ये कितना है, नौ है, चार है नौ है, तो वाटर मिलाया गया है पांच यूनिट। समझ गए? मिल्क तो वही रहेगा भाई, मिलाया पानी गया तो दूध तो उतना ही होना चाहिए ना। तो चार से नौ हो गया तो पांच मिलाया गया, कह रहा कितना परसेंटेज, तो ये पांच मेरे दोस्त किसमें मिलाया गया है, किस परसेंटेज तो इसी से देखोगे ना, इस वाले पोर्शन से, तो ये दस हो गया, पांच बटा दस गुणे सौ। वैसे भी दस, दस था भाई, इनका दस हो गया, दस में पांच मिलाया यानी फिफ्टी परसेंटेज हमने पानी झोंक दिया। कैसा लगा? पचास परसेंट आंसर। अरे मेरे देवता, पांच यूनिट मिलाया कितने में से, आउट ऑफ दस, तो दस का आधा पांच यानी पचास परसेंट मिला दिया, है ना? अच्छा बोलो बोलो, टेल टेल। क्वेश्चन नंबर सात कहता है तीस लीटर मिश्रण में पानी और दूध का अनुपात सात और तीन है और छह और एक का अनुपात बनाने के लिए मिश्रण में मिलाने वाली पानी की मात्रा ज्ञात कीजिए। देख रहे हो दया, चीजों को समझो मगर प्यार से, देखो बड़े प्यार से सिखाएंगे। अब कोई चीज है तीस लीटर, पहले समझो तीस लीटर मिश्रण में पानी और दूध, तो ये सेवन इज टू थ्री का रेशियो है और ये है तीस लीटर जैसा बोला जा रहा है। कह रहा है छह और एक का अनुपात बनाने के लिए मिश्रण में मिलाने वाली पानी की मात्रा, पानी बोला गया यानी हमको छह और एक का रेशियो बनाना है और ये मिल्क है और ये वाटर है और इससे ये चीज लानी है दया, देख लो तीन से एक लाना है, मतलब तीन से एक क्या, पानी मिलाना है और पा लो अच्छा हुआ हमने देख लिया, वरना अभी हमें डस लेता क्वेश्चन। सर कैसे आपको डस लेता, अभी देखो दया पढ़ लिया हमने सही से, पढ़ क्या लिया, यहां कहता है पानी और दूध का अनुपात है, पानी यानी पहला वाला वाटर है, दूसरा मिल्क है, और छह और एक के अनुपात में मिलाने, किसको मिला रहे हैं, पानी को मिला रहे हैं, ये वाला पोर्शन। तो मात्रा ज्ञात करनी थी हमको, निकाल लेंगे मोहब्बत से, मोहब्बत की दुकान। यहां मिला क्या रहे हैं, मिला क्या रहे हैं, पानी, मिल्क तो नहीं, तो मिल्क में यहां तीन यहां एक, यानी तीन का गुणा कर लो। तीन का गुणा किया तो ये अट्ठारह हो गया, ये सात, ये अट्ठारह, ये सात, अट्ठारह सात, अंतर आया ग्यारह यूनिट का। कितना आया, ग्यारह यूनिट का। इसी का मान चाहिए मेरे दोस्त। सात तीन दस, दस बराबर तीस के, तो एक बराबर तीन के, ग्यारह बराबर तैतीस के। ठोको लाइक ठोको, तैतीस लीटर झोंक दिया पानी। ये वाला झोंका है, ये वाला, हाँ। एसबीआई पीओ का क्वेश्चन देखो, फिर समझो, सात और तीन के वाटर और मिल्क का रेशियो, कितना पानी झोंके, लाल कलर, छह और एक, तो मिल्क दोनों में बराबर होगा तीन तीन, यानी वाटर अब झोंकोगे तो ये सात से अठारह तो ग्यारह यूनिट बढ़ा, दस बराबर तीस के तो ग्यारह बराबर तैतीस। बोलो हाँ।
अब क्वेश्चन धीरे धीरे करके प्यारे आएंगे। कहता the cost price, English English Hindi है ही नहीं, आए this call our D, तब भी बताएंगे। आप एक चीज समझो, आपके पास तो हिंदी में लिखा ही होगा मेरे भाई, अब हिंदी लिखेंगे नहीं, हम इंग्लिश में ही इस क्वेश्चन को करा देंगे, समझ गए। वो अपना हिंदी पढ़ लेना, भाषा समझ में आएगी, हम बताएंगे कैसे नहीं आएगी। कहता the cost price of the first type of sugar 25 per KG and that of second type इतना। तो पहली वाली शुगर 25 रुपया, दूसरी 27 रुपया 50 पैसा। ये both types of the sugar are mixed in the ratio two is to three, दो और तीन के रेशियोज दोनों को मिला दी गई। और mixed variety is marked 20% above the cost price, तो एमपी चाहिए वो भूल जाओ, हमारी कहानी को सुनो। हमारे पास दुई टाइप की चीनी है और ओखा हमने दुई और तीन के रेशियो से मिलाना है। पहली वाली चीनी का प्राइस 25 रुपया पर केजी है, दूसरे का 27 रुपया 50 पैसा पर केजी है। पहले बोलो हाँ, तो पहले तो हम इसका कॉस्टिंग निकाल लें, रेशियो से ही खेल लो, समझो। दो और तीन है तो मिनिमम 25 रुपया केजी तो होगा ही होगा, औसत निकाल लें। 25 से कितना ज्यादा, 2.5 रुपया ज्यादा, एक का 2.5 तो तीन का कितना, 7.5 रुपया ज्यादा। कलर बदलो तब समझ में आएगा, 7.5 रुपया ज्यादा। अब कद्दू कटेगा तो सबको बटेगा, 3 2 5 से भाग दे दो, 1.5 इसमें जोड़ दो, यानी दोनों चीनी को मिलाएंगे तो 26 रुपया 50 पैसे का बन जाएगा। समझे? अगर आपको नहीं समझ में आया तो 25 गुणे 2 करना प्लस 27.5 गुणे 3 करना, 5 से भाग देना, 26.5 आएगा, 26.5। ना कहना नहीं, बाकी समझदार हो आगे, दिल टूटता है ना मेरा। दो प्रकार की चीनी है, एक का प्राइस 25 रुपए, एक का 27 रुपए 50 पैसे, 2 और 3 के रेशियो से मिलाया गया तो हमने कॉस्टिंग निकाल ली, इतना मिनिमम 25, इससे 2.5 रुपए ज्यादा, एक का 2.5 तो तीन का 7.5, 7.5। अब औसत चाहिए तो 5 से भाग दोगे, 1.5 जोड़ दोगे, 26। अब हमसे कहता है कि प्रभु the mixed variety is mark 20% above the cost price, cost price से 20% अधिक, तो कुछ नहीं करना, इस वैल्यू का 20% निकालोगे यानी 1/5, इसी में जोड़ दो तो 5 से 5 बार में गया, 25 पे 15, 5.3 आ गया, इसका इसमें जोड़ना है तो इसको जोड़ोगे 31.8 आ जाएगा। यही हमारा मार्केट प्राइस एमपी कहलाएगा। 31.8 is the right answer of this one. बोलो बोलो, टेल टेल। 8 के बाद नौवां क्वेश्चन।
कहता है पहले और दूसरे मिश्र धातु में जिंक और कॉपर का अनुपात इतना है, इन दोनों मिश्र धातुओं को किस अनुपात में मिलाया जाए कि एक नया मिश्र धातु बनना चाहिए जिसका रेशियो ये। याद करो मिक्सचर एंड एलिगेशन एग्जाम्पल का क्वेश्चन, पतीले वाला दया, पतीले वाला कौन सा? ओ पतीले वाला, ओहो पतीले वाला, ये पतीले वाला दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, जब समझाया था ये वाला क्वेश्चन, नहीं ये वाला नहीं, दे वाला, दे वाला क्वेश्चन नंबर चार वाला जिसको दो तरीके से बताया था। हो सकता मैं ये चलाऊं, हम दोनों चलाएंगे, आपको समझ में आना चाहिए, दोनों चलाएंगे जो आपको बेहतर लगे। पहले और दूसरे मिश्र धातु में जिंक और कॉपर का अनुपात इतना है, तो पहला पतीला है वन इस टू टू का रेशियो, दूसरा पतीला है टू इस टू थ्री का रेशियो। किस अनुपात से मिलाएं तो पांच और आठ का रेशियो। देखो अगर आपको बिल्कुल प्रोसेस से हाईटेक नहीं करना, पहले प्रोसेस से करना है तो कैसे कर लो, इससे ये वाला पार्ट निकाल लो, एक बटा तीन आ जाएगा, ये वाला पार्ट और तीन, इससे निकाल लो दो बटा पांच आ जाएगा, और इससे निकालोगे तो पांच बटा आठ पांच तेरह आ जाएगा। मिक्स एंड एलिगेशन लगा दो। अब कौन बड़ा कौन छोटा तो वो आप समझदार हो। तेरह दूनी छब्बीस पच्चीस, यानी ये बड़ा होगा, दो बटा पांच माइनस पांच बटा तेरह। अब ये एक बार, ये एक बार छोटा हो गया तो अब ये एक बार बड़ा होगा, समझ गए ना। हाँ, तो अब घटाओगे मेरे दोस्त तो पांच बटा तेरह बड़ा होगा किससे, एक बटा तीन से। यहां तेरह दूनी छब्बीस पच्चीस यानी एक बटा पैंसठ आ गया, और पंद्रह तेरह दो बटा तेरह गुणे तीन आ गया। अब इसका रेशियो लेना होगा, तो तेरह से रेशियो लेना होगा, समझ गए ना। अब रेशियो ले रहे हैं, तेरह से तेरह पच्चीस पैंसठ पांच दिख रहा है ना, दिख रहा है, पांच ऐसे आया तो तीन इधर जाएगा, तीन इधर, अब ये देखो यहां लिख दे रहा हूं, एक बटा पांच ऐसे आया और दो बटा तीन ऐसे आया। अगर इसको लोगे तो तीन ऐसे आएगा, दस ऐसे आएगा, थ्री टू टेन आंसर आएगा। किस अनुपात से मिलाया गया, तीन और दस, तीन और दस, यही आंसर। समझ गए? बोलो बोलो, टेल टेल। तो ये इसका सॉल्यूशन है। लेकिन समाज के लोग कहते हैं सर जी आप इससे भी बेहतर बताने में सक्षम हो।
हाँ, तो वो सारा खेला अभ्यास यहां करके दिखाएंगे, वो अभ्यास का है। देखो आपको करना क्या है, ये इसका सम हुआ तीन, इसका सम हुआ पांच, इसका तेरह। एलसीएम देखोगे तेरह पच्चीस पैंसठ गुणे तीन, यानी इसमें पैंसठ का गुणा हो जाएगा, समझ गए, क्योंकि तीन गुणे पैंसठ ये बन जाएगा। अब इसमें तेरह तेरह उनतालीस का गुणा यहां कर लो और इसमें पांच तेरह पंद्रह का। अब अगर मिक्सचर एलिगेशन लगाना है तो पहला वाला पैंसठ हो गया, उनतालीस दूना नौ दूनी अठारह और छह सात अठहत्तर हो गया और यहां पचहत्तर हो गया। अब देखिए सोल्यूशन देखिएगा, आत्मा तृप्त कर देता है सोल्यूशन। अठहत्तर में पचहत्तर गया तो कितना आया, तीन आया। पचहत्तर में पैंसठ गया तो कितना आया, दस आया। Three is to ten, three is to ten हो जाएगा। यानी क्वेश्चन नंबर नौ का जो आंसर है ना, तीन अनुपाते दस होगा और यही सही आंसर। समझ गए है ना, बेहतरीन सुंदर तरीका। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए नौ के बाद दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन कहता है हमसे, स्वामी बत्तीस रुपया किलोग्राम और पैंतालीस किलोग्राम, पैंतालीस रुपया किलोग्राम दाल लाया और उसने एक एक दो के अनुपात में तीसरी किस्म मिला दी, मिश्रण अट्ठासी रुपया। तो तीसरी किस्म क्या, आप रेशियो से सॉल्व कर दो, मिक्सचर एलिगेशन मत लगाओ इसमें, ठीक है। देखो one is to one is to two का रेशियो है, ये वाला स्वामी बत्तीस रुपया लाता है, ये वाला आप पैंतालीस रुपया लाता है और ये वाला कितना रुपया ये हमको निकालना है। और ओवरऑल मिश्रण को बेचता है कितने रुपए में, ओवरऑल अट्ठासी रुपया पर केजी में। ओवरऑल कितने में, अट्ठासी रुपया पर केजी में। तो अट्ठासी रुपया पर केजी क्या होगा मेरे भाई, इन एक एक दो का योग यानी चार, चार बराबर अट्ठासी के, चार बराबर मतलब चार बराबर नहीं, चार गुणे अट्ठासी करना होगा। अब यहां बड़ा सिंपल कर लो, बत्तीस इक्कम बत्तीस, पैंतालीस, ये टू एक्स ऐसे, और अट्ठासी चौका कर लो, अट्ठासी चौका। तो इसका जब गुणा करोगे तो आठ चौक बत्तीस ऐसे आएगा, आठ आठ चौक बत्तीस, दो हासिल तीन, बत्तीस तीन पैंतीस, तीन सौ बावन आ गया। अब मेरे दोस्त दो एक्स ऐसे लिखो, तीन सौ बावन में सेवेंटी सेवन घटा दो, बारह में से सात गया पांच आएगा, चौंतीस में से सात गया मतलब चौदह सात गया सात आया, टू सेवन फाइव, ये टू एक्स का मान, तो एक्स बराबर एक सौ सैंतीस दशमलव पचास रुपए से।
यानी जो आप तीसरी किस्म को मिला रहे हो वो एक सौ सैंतीस रुपए पचास पैसे आएगा। यही प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस। उम्मीद है आपको अभी दस क्वेश्चन पूर्णतः समझ में आ गए होंगे। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहां से हम लोग प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।